सर नमस्कार लोकमत नियू से प्रतीक्षा कुकरेटी बुल रही हूं तब वॉलिवूड अभिनेत्री श्रीदेवी अब हमारे बीच में नहीं रही इस पर आप क्या कहना चाहेंगे मैं ये कहूंगा कि ये तो सब भगवान की मर्दी के बिना कुछ होता नहीं है वो बहुत ही ज़ादा अपने स्वास का ख्याल रखी थी फिट रहती थी थी एक्टिव थी और जहां तक उनकी करियर का सवाल है तो उसका तो कोई मुकाबला था ही नहीं वो सौट इंडिया से आएं वो भाशा जानती नहीं थी और हिम्मत वाला के बाद उन्होंने कभी पीशे मुटे देखा नहीं और वो एक अकेली हिर्वेन थी जिसके नाम पर फिल्म बिक्ती थी है हमेशा हीरो के नाम पर फिल्मे बिक्ती है लेकिन श्री देवी की लुप्रियता एतनी थी के उनके नाम पर फिल्मे बिक्ती थी और चववन साल की उम्बर ज़ए वो जाने की नहीं है लेकिन ये भी तहूंगा कि 54 साल की उम्बर में जितना श्री देवी ने काम किया कोई आम इंसान 154 साल की जिंदगी में इतना काम नहीं कर सकता तो श्री तो गई है वो शारेरिक तोर पे वो आज हमारे बीश नहीं है लेकिन जो उनका कंट्रिब्यूशन है जो उनका काम है वो तो ता जिंदगी ता कयामत तक रहेगा उसे बिल्कुल जुटलाया नहीं जा सकता वाकर ये एक बहुत बड़ी शती है ये बहुत बड़ा मुसान है लेकिन फिर हम यही कहते हैं कि उपर वाले की मर्दी के आगे इंसान की कुछ चलती नहीं है हम सब के सब शौक्ट हैं वो दुबई में उन्होंने अपकी आखरी सांस लिए आज मैं भी दुबई में हूँ और बस उनकी आत्मा की शांती के लिए हम दुबई कर सकते हैं उनकी बेटी की फिल्म रिडिस होने वाली थी एक मुहिने में उसी वजा से वो शादी में शरीक नहीं हो पाई उनकी बेटी जांग भी तो वो अपनी बेटी की फिल्म नहीं देख पाई यह बहुत ही अफसोस प्राइब बात है तो हम उनकी आत्मा की शांती जी आप आप आपने उनके साथ कई फिल्मों में काम किया है जांबाज में आपने साथ में काम किया आपका कैसा एक्सपिरिएंस रहा क्या आपको उनकी शक्सित की कोई बात याद है मैंने काफी फिल्में की उनके साथ मैंने जांबास की चांद का टोड़ा की मजाल की काफी फिल्में की मैंने उनके साथ खामुश तबियत की थी कम घुलती मिलती थी और पुरा ध्यान अपने काम में रखती थी रिजर्व नेचर था वो किसी से भी फौरी तोर पे खुलती नहीं थी खुलने में वक लेती थी थी वो अपने काम से काम रखती थी और बहुत ही एक प्रोफेशनल तरीका था उनका काम करने का समय पर आना पूरे कंसेंटरेशन के साथ अपना काम करना तो ये उनका काम करने का तरीका रहा है यही वज़ा है कि जब तक उन्होंने काम किया वो नमबर वन रही और हर स्ट्रीच आती है कि वो अपना घर बसाए और घर बसाने के बाद वो बिलकुल एक हंड्रेट परसंट वो हाउस वाइफ हो गई और पूरा वक्त उन्होंने अपनी बच्चियों को गिया अपने घर को दिया कई बार मैंने उन्हें मार्किट में सब्जी खरीदते हुए भी देखा है तो सब्जी खरीदने जाती है तो सिंपल नेचर थी उनकी और कम बात करती थी और जो भी उनके जजबात होते थे या जो भी उनका सैंस आफ यूमर होता था वो कैमरे के साम में खुलता था तो कैमरे के साम जब कैमरा ओन होता था तो बहुत खुल के काम करती थी जो भी रिक्वार्मेंट होती थी वाके ये यकीन आने वाली बात नहीं है कि आज हुए आज वो हमारे जिना हमारे पीच नहीं है लेकिन यकीन तो करना पड़एगा जी ब्लकुर उर बस उनकी आत्माजी शानती के लिए ज़ॉक ही जासकती है यही कहा जासकता है जी बलकुर बहुत शक्री आपका लोकमधियों से बात करने लिए लिए